सपन्याना पुष्य वक्ता की कुस्ता अध्याय दो हे निरलज जाती के लोगो इकटे हो इससे पहले कि दंड की आग्या पूरी हो जाए और बचाओ का दिन भूसी की नाई निकल जाए और यहवा का भड़कता हुआ क्रोध तुम पर आपड़े और यहवा के क्रोध का दिन तुम पर आए तुम एकटे हो हे पुष्य के सब नम्र लोगो हे यहवा के नियम के मानने वालो उसको ढूंडते रहो धर्म को ढूंडो नम्रता को ढूंडो संभव है कि तुम यहवा के क्रोध के दिन में शरना हो क्योंकि अज्जा तो निर्जन और अश्कलोन उजार्ण हो जाएगा अश्टोत के निवासी दिंदु पहरी निकाल दे जाएगे और एक क्रोन उखडा जाएगा हाई समुद्रतीर के रहने वालों पर हाई करेती जाती पर हे कनान, हे पलिष्टियों के देश यहुआ का वच्चन तेरे विरुद्ध है मैं तुझको ऐसा नाश करूँगा कि तुझमें कोई न बच्चेगा और उसी समुद्रतीर पर चरवाहों के घर होंगे और भेड़शालाओ समेत चराई ही चराई होगी अर्थात वही समुद्रतीर यहुदा के घराने के बच्चेगों को मिलेगी वे उस पर चराएंगे वे अश्कलोन के छोड़े होए घरों में सांच को लेटेंगे क्योंकि उनका परमेश्वर यहुआ उनकी सुधी लेकर उनके बंधों को लवटा ले जाएगा मुआब में जो मेरी प्रजा की नाम धराई और अम्मोनियों ने जो उसकी निंदा करके उसके देश की सीमा पर चढ़ाई की वह मेरे कानों तक पहुची है इस खारण इसरायल के परमेश्वर सेनाओ के यहुआ की यहवानी है कि मेरे जीवन की शपत और सदैव उजडे रहेंगे और मेरी प्रजा के बचे होए उनको लूटेंगे और मेरी चाती के श्रेश लोग उनको अपने भाग में पाएंगे यह उनके गर्व का पल्टा होगा उन्होंने तो सिनाओ के यहुआ की प्रजा की नाम धराई और उस पर बड़ाई मारी है यहुआ उनको डरावना दिखाई देगा वह प्रुत्विभर के देवताओं को भोको मार डालेगा और अन्ने जातियों के सब द्वीपो के निवासी अपने अपने स्थान से उसको दंडवत करेंगे हे कुशियों तुम भी मेरी तलवार से मारे जाओगे वह अपना हाथ उत्तर दिशा की ओर बढ़ा कर अश्यूर को नाश करेगा और निन्वे को उजाड कर जंगल के समान निर्जल कर देगा और उसके बीच में जुंड के सब जाति के वन परशू जुंड के जुंड बैठेंगे और उसके खंबो की कंगनियों पर धनेश और साही दोनों रात को बसेरा करेंगे और उसकी खिड़कियों में बोला करेंगे उसकी डेवडिया सुनी पड़ी रहेगी और देवदार की लकडी उगारी जाएगी यह तो वही नगरी है जो मगन रही थी और नीडर बैठती रही थी थी और सोचती थी कि मैं ही हूँ और मुझे छोड़ कोई है ही नहीं परंतु अब यहाँ उजाड और वनपुशू के बैठने का स्थान बन गई है यहाँ तक कि जो कोई इसके पास होकर चले वह ताली बजाएगा और हाथ हिलाएगा